पूरे दिन दियां एम खबरा दिनाल असी हासर हां आज कल करांगे सुखपाल खैरा वारे जिना ने पंजाब कॉंग्रेस चॉइन कर लेगे की कुछ केखा है कैप्टन दी सिफ्ट देविच खैरा ने एवी दसांगे खैरा वलो पंजाब कॉंग्रेस जॉइन करन तो बाद आम आदनी पार्टी ने किमे खैरा नो तावा लाया है अते क्यों कैप्टन दी कोठी दाके राव की था इस दी भी गल करांगे कैप्टन साहब दिल्ली पहुँच चुके ने किमे हाइकमान नार मिलकी और सिद्धू दी किसमत दा फैसला करंगे इस देवारे गल करांगे वैक्सिनेशन नो लाके सुखबीर बादल ने किस तरीके नाल कैप्टन दी पोल खोली है एवी दसांगे कामरे डागू राजिंदर दीप सिंग वाडा नो किसान आंदोलन विचो एक हफ्ते ले सस्पेंड कर देता किया है की एस दे पिछे कारण इस दी गल करांगे साथ स्रिया काल देख रहे हो तुसी जस्टी वी दा प्राइम टाइम शो खबर होन तक में हानी लम सैनी शुरुआत करांगे पहली खबर देनाल जो कि गौतम गंबीर फाउंडेशन देनाल संबंदत है गौतम गंबीर फाउंडेशन दे खिलाव कोविड दी दवाई दी जमा खोरी दे मामले देवच जल्द कारवाई हो सकती है दरसल गौतम कंबीर पूर्वी दिली तो संसन्सद मेंबर ने उनादे एंजियो गौतम कंबीर फांडेशन खिलाव दिली हाई कोट्ड देविच एक केस चल रहा है इस मामले नो लेके ड्रग्स कंट्रोलर रो जाच दे होकम हाई कोट ने देते सी ड्रग्स कंट्रोलर ने उनके है कि गौतम गंबीर फांडेशन ने दिली देविच करोणा दी दवाई बंड़न दे भाहा ने गेर कानुनी टांग देनाल फैबी फ्लू दी जमाखोरी कीती है पूरा मामला तो हनू समझा देयां दरसल अप्रेल दा इन मामला है जो तो गौतम गंबीर ने एक ट्वीट किता सी इस ट्वीट दे विच गंबीर ने कहा सी कि उना दे आफिस तो लोग कोवीड दी मैडिसीन फैबी फ्लू लाय के जा सकते ने मरीजा नू अपने नाल डॉक्टर दा प्रिस्क्रिप्शन अतिया दा आरकाड लाय के आना होवे का फिर ओ दवाई उस फाउंडेशन तो लाय सकते ने होन गौतम गंबीर दी फाउंडेशन ते दोश ने कि इना ने महामारी दे उस दौर दे विच दवाई दी जमाखोरी कीती जद लोग का नो इस दी बहुत लोड सी यते देश दे विच इस दी किल्ल चल वे सी सो पूरा मामला तो हनों पता लाग गया कि क्यों गंबीर दे फाउंडेशन खिलाफ होन कारवाई होएगी एक एकल होड इस फाउंडेशन दे नाल नाल उस मेडिसीन डीलर ते वी कारवाई होएगी जिसने दवाई गौतम कंपीर फांडेशन नो मुखाया करवाई सी बहुत दिना तो चरचावा सी गया कि सुखपाल खेरा कॉंग्रेस दा हाथ फट सकते ने खेरा कॉंग्रेस देविच बहुत जल्दी शामल होंगे कॉंग्रेस हाई कमान दिना दिल्ली देविच गुप चुप मीटिंगां दी खबरां वी आईयां सी गया आज जुना सारियां कंसोहां दे ब्रेक ला कई सुखपाल खेरा ने कैप्टन साहब दी अगवाई चे कॉंग्रेस जॉइन कर लई कैप्टन साहब आज दिल्ली पहुंचे हुए ने हाई कमान दिनाल मीटिंग सी कैप्टन साहब दी पर उस तो पहला उना ने खेरा नो कॉंग्रेस जॉइन कर वा देती पंजाब कॉंग्रेस दे फेस्बुक पेज ते खेरा दी जॉइन नो लाखे पोस्ट पाई गई तस्वीरां भी कैप्टन साहब दिनाल जो खेरा दी से गियां और सांजियां कीतियां गई यां खेरा देनाल जगदेव सिंग कमालू पिरमिल सिंग तोडा ने वी कॉंग्रेस जॉइन कर ली खेरा साहब ने कॉंग्रेस तां जॉइन कर ली जदो कैप्टन साहब दे खो दे मंत्री उना दी बगावत कर रेने अज़े देविच कैप्टन साहब दी तारीफ देविच कसी देवी खैरा ने पड़े पर सब तो एहम कर आम आपनी पार्टी ते खैरा जम के वरे खैरा ने कहा कि हम आपनी पार्टी नो जॉइन करना सब तो वड़ा ब्लंडर सी की कुछ कहा खैरा ने सुनो तो सीवी इंपोर्टेंट साड़े जड़ा निशानना कहलो टिच्चा कहलो उन्हादी सेवा करने वास्ते आज जड़ा सी हैं कॉंग्रेस पार्टी दा प्लैट्फॉर्म चुणे आवा असी सोनिया जी दा कैप्टर नबंदसिंग दा हरीश रावत जी दा सुनील जाक्खर जी दा सब् एक क्वालिटेटिव चेंज लेके आवांगे देशनी राजनीती वेच ते वर नो बेटर देन वी टीम ऑफ बीजेटी और परस्नली अर्विंद केजरी वाल एक बहुत बड़े पंदर दा डिक्टेटर है नाउनानाल जात्ती तौर ते क्रीबी वेच काम करने को बाद यत काले कनून बनाए बीजेपी ने पंजाब दी सरकार ने कैप्टन अबनिद्द सिंग ने उना ताल तिन्ने काले कनूना नो पंजाब दी विदा अंसरबादे विच्च अमेंड किता और एक रेजलुशन पास करके उनो पोस दिस जे मैं उना देनाल उसी कंपेरिजन कर रहे करन देले हाई कमान ने बनाई है अपने नाल कैप्टन साहब सिद्धू अते कुछ और विदायका दा पूरा कच्चा चिठ्था लेके पहुंचेने क्योंकि विदायका ने अते नराज मंत्रिया ने कैप्टन खिलाफ कमेटी सामने अपनी पडास कटी है सो कमेटी ने कैप् जानन तो बाद हाई कमान हुन फैसला ले सकती है फैसला ए होएगा कि कैप्टन दी कुरसी ता बरकरार रखी जाओंगी यानि की दो हज़ार बाई दी अगवाई कैप्टन ही करन की पर नराज वदायका ने मंत्रिया नो खुश करन दे लई पार्टी उना नो एहम जिम्मेवारी क्या दिती जाओगी इस बारे वी कन सोहा ने कि कैप्टन दे नार आज दी मीटिंग तो बाद सिद्दू दी जिम्मेवारी नुलाके फैसला हो सकता यानि की चाहे एक कलेश दिल्ली पहुँच किया है पर सिद्दू दी किसमत दा फैसला फिर भी कैप्टन सा वारी ते मुहर लाओं देने देखन वाली कल होगी देखन वाली कल ये भी होगी कि जिम्मेवारी मिलन तो बाद सिद्धू उस जिम्मेवारी न सुविकार करनगे या फिर नहीं सुखपाल खेरा कॉंग्रेस देविच शामिल हो गये विरोधी की में चुप रह सकते सी विरोधी जो की कदे उनादे साथी होया करते सी पगवंतमान चुप नहीं बैठे पगवंतमान ने अपने ही अंदाज देविच खेरा ते तवालाया पगवंतमान ने किहा कि खेरा दा नीमी पाके सरी जानदा है पगवंतमान ने किहा कि खेरा हमेशा सिख नसल कुशी दी गल कर दे रहेंदे सी होन एक कलुकारा हफता चल रहे है कटो कट कॉंग्रेस देविच जानदा कोई होर दिन ही खेरा साब चुन लेंदे उनना नीमी पाके सरदय जी सरगया आज फेर नीमी पाई खड़े सी होते मैं पहला भी क्या सी इक चोण निशान तो एम्मेले ने एक चोण निशान तो अब ठिंडे अक्सर गल कर दे रहने हुँ ते आहां जीड़े दिन ने एक लूका रहा हफता है अजून दे से हफते ची दरवार साब ते ब्लू स्टार परेशन हो ऐसी कटो कट दिन तक यह दरुदर कर लेंदे ते होन जाके की जवाब देऊंगे होते ते परमजीद को और खालड़ा ज जिनन उनने ख़डूर साब तो लड़ाई सी गी टिकेट ते उनना ले देलते की भीत हुगी कि उनना दे जड़े हस्बेंड ने उनना दे कातला दे नालतो जी जाके उथे हाथ मलाले आते खड़े सी ते लोपी हुंदे होए कांगरस ते बड़े अटेक कर दे सी की हुन रे कैप्टन साहब दिल्ली पहुंचे और दराम आपनी पार्टी दे विदाया का कैप्टन साहब दी सरकारी कोठी दे बाहर पहुंच गये। आम आपनी पार्टी ने दोश लगाए कि लोग का दी परवा कांगरस यानू नहीं है परवा है तब आस अपनी अपनी कोठी दी जिसनू बचाउन दे ले इस सारे कांगरस इस वक्त दिल्ली पहुंचे होई ने हुँचे दो कैप्टन साहब दी कोठी केरन दी कोशिश आप विदायका ने कीती ता जो बैरिकेटिंग पुलिस ने कीती होई सी उस नो तोड़न दी कोशिश विदायका ने कीती चंडीगड पुलिस ने उना नो हिरासत विचला लिया पर इस दे बावजूद नारे बाजी कैप्टन सरकार खिलाफ लगातार कीती जान दी रही कैप्टन ने पंजाब नो किस्मत दे सहारे छड़या होया है सारे दिल्ली जाके बैठे ने किसी नो अपनी कुरसी बचाउन दी पही है ता कोई नवी कुरसी पाल रहे है इस सब पगवांतमान ने की है कैप्टन दी कोठी के रंतुबाद पगवांतमान ने एक प्रेस किती रागव चट्टा मौजूद सी उना दे ना दो विदायका दे बेटिया नो पंजाब सरकार जो नौकरी दे रही है जिस दिविच छिफाते जंग बाजवा दा बेटा शामिल है विदायक राकेश पांडी दा बेटा भी शामिल है इस मामले नो लाके पगवांतमान ने टैंकिया ते चाड़ रहे ने उना ते कैप्टन साहब नो तरस नहीं होंदा ते आज कैप्टन साहब भी दिल्ली चलेगे है थोड़ी देर पहला ते पंजाब जड़ा होनो किसमत दे सारे छट्ट्या हुए लावार से बैक्सीनेशन है नी कुछ नी ते सरकार जड़ी आओ ते नाड़ नाड़ एक होर जड़ी गल जड़ी पंजाबियां दे खास्त औरते नौजवान पड़े लिखे नौजवान डिग्री होल्डर्स उनना दे जखमां ते नमक छिटकन वाली है दो एमेल ले आँ दे बेटेयां नू नोकरी दिती जारी है एक नो डियास पी तेक नूजवान नौख्रेयां मतलब तन नोकरी होन तक करकर नौकरी देंदावड़ा करके से बेटे जड़े नौजवान नौकरीfolg्यां मेल ना खास करके लोजगरा ना मार रहे नैं वेक्सिनेशन लो लेके हला मच्या हुए है वेक्सिन खतम है के अंदर सरकार पेच नहीं रही सरकारी हस्पतालना दिवेच स्टॉक नहीं है पर सुखबीर बादल ने इस मामले नुलाके एक वड़ा खुलासा कर दे हुए कैप्टन सरकार ते सवाल खड़े किते ने सुखबीर बादल ने के है कि वो लोका नु सरकार दी सचाई दसन के जो इस माहमारी दे दौर दिवेच लोका तो पैसे लुटन दिवेच लगी हुई है कैप्टन साब नू बनाया पंजाबियाने मुख मंतरी पर कैप्टन सरकार पंजाबियान दे जाना दे खेने लगी ए तो माड़ा कटिया फैसला कोई कर नी सकता मैं हरान है कैप्टन चार साल लुटते होगे हले ना दे पेटनी परे किस लुट दी गार सुखबीर बादल कर रहे ने ओ भी तो हैनुदास दे हां सुखबीर बादल ले कि है कि सरकार वैक्सिन खरीब चुकी ए वैक्सिन दी किते कोई कमी नहीं है 400 रुपईए चे वैक्सिन खरीद दी ँगय है पर प्राइविट हस्पताल आनो वैक्सीन करीब हजार रुपई ये चो बेची जारी है इस तो बाद प्राइविट हस्पताल वैक्सिनेशन दे नामते लोका दी चम लारेने पर पंजाब सरकार लुटनते लगी है जेड़ी वैक्सिन पंजाब सरकार खरीद रही है वो चार सो रपिये ते खरीद रही है चार सो रपिये ते खरीद रही है चार सो रपिये ते एक डोज एक इंजेक्शन एक डोज पर लानी रही चार सो रपिये ते या लोना चाहिए था सी मुफ्त जिमें शिरोमनी गुर्द पज्याब सरकार 400 प्ये खरीद के प्राइविट हॉस्पिल ना ना सौधा हो गया इना सरकार दे मंत्रियां दा कि प्राइवेट हॉस्पिल लों दे रही है कि हजार पिये थे एकजार सब्भी एकजार सट मतलब 660 पिये पज्याब सरकार कर रही है ते प्राइवेट हास्पिल होर के तो ले नहीं सकते ते प्राइवेट हास्पिल अगे आई वैक्सीन कोई सखबीर बादल ने सपूरे मामले नुलैके चीफ सेकरेटरी विन्नी महाजन दे ट्वीट ता जिकर भी किता बादल साब ने कहा कि विन्नी महाजन मैक्स अते पोटीज हस्पतालां देविच वैक्सिनेशन ली लोकान रिजिस्ट्रेशन करवाँ ली ट्वीट कर रही है जिथे रेट भी इस ट्वीट देविच विन्नी महाजन ने मेंशन कीते ने त्वीट ने चीफ सेक्री ने वीट अप्राइवेट अप्राइवेट हॉस्पिडल माँक्स महलीये और फॉर्स होस्पिडल बेंन वैक्सिनेशन मैक्स चाज़िंग 900 और कोबरशील्ड और फोर्ट चाज़िंग 1200 रपिया प्लीज रिजिस्टर यॉर्सेल्फ विद दीज हॉस्पिटल्स बादल साथ गल तो हड़ी सही है लोट चार चफेरियों हो रही है लोग का दी जान दी परवा किसनों है कांग्रेस नों नहीं है ताफिर अकालिया नों भी नहीं है सारे सिर्फ अपड़ी ही सियासी फायदे देख रहे हैं किसान अंदोलन तो अगली वड़ी खबर है कामरेट आगू रजिंदर दीप सिंग वारा नों सेयूक्त किसान मोर्चे ने एक हाफते लेई सस्पेंट कर देता है रजिंदर दीप सिंग वारा नों सस्पेंट करन दे पिछे कारण अनुशासन ही इंतादस्या चाहरे है की किता दीप सिंग वारा ने अजहा की उसनों सस्पेंट कर देता क्या एक हाफते लेई ओविदास दिया दरसल कोच तीन पहला किसाना वलों गालबात लई बर्दानमंत्री नो एक चिठी लखी गई सी खबर आ रही है कि उस चिठी लिखंड दे लई सारी किसान जत्थे बंदियां सह्मत नहीं सी कोश्च किसान जथीबंदिया ने इस दा विरोध भी किता सी एक एहासी कि चिठी लिखन देनाल किसान आंदोला नूर साट वचे की पर उस दे बावजूत सयुक्त किसान मूर्चे वलू और चिठी लिखी गई सेयुक्त किसान मोर्ची ने एवी कहा सी कि कोई वी जत्थीबंदी या कोई वी किसान आगू इस गल्दा जिकर बाहर नहीं करेगा कि चिठी लिखन देविच सारें दी सहमती नहीं सी पर रजिंदर दीब सिंग वाड़ा ने एक नीजी चैनल नो इंटरव्यू दरान एगल क्या दिती इसी करके उसनों सस्पेंट कर देता कै हाला कि रजिंदर दीब सिंग वाड़ा दा कहना है कि उसनों इस खबर वारे परसनली कोई जानकारी नहीं है हाँ सोशल मीडिया दे जरिये उस तक एक खबरां पहुंचिया जरूर ने खबर मुन तक विच फिलाल है नहीं अपडेट्स दी लगातार वेग देरो तुसी जस्ट टीवी कमेंट कर सकते हो फीडबैक देश सकते हो पी राय देश सकते हो यूट्यूब ते साड़ा चैनल सब्सक्राइब करना ना पुलो फेस्बुक ते वी सानों जरूर फॉलो करो तन वाद